दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है Infinix ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं Infinix की ब्रांडिंग है। इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूँ। मॉडल नंबर है Infinix Smart 8 HD। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Infinix Smart 8 HD। Device में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि जीमेल आईडी लॉक है, google account lock है। एक चीज़ ध्यान दीजिए, इस डिवाइस का सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट Android 13 से अप टू डेट है। तो दोस्तों ये जो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, इस ट्रिक को फॉलो करके आप Infinix के उन सारे मोबाइल का FRP bypass कर सकते हैं जिसका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट Android 13 से अप टू डेट होगा। एक चीज़ और ध्यान दीजिए, अगर ऊपर की तरफ कोने में ध्यान देंगे तो आपको एक छोटा सा लॉकर शो करेगा। तो इस टाइप का लॉकर अगर आपके डिवाइस में शो करता है तो इसका मतलब डिवाइस आपकी FRP lock है। फिर भी दोस्तों चलिए मैं आपको जल्दी से कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Infinix Smart 8 HD, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि google account lock है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। आप देख सकते हैं नीचे की तरफ नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पे डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों कुछ सेकंड आप वेट करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आगे प्रोसेस करेगा। ठीक है, ये आगे गया। अब उसके बाद इस बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करिए। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों अभी आपको थोड़ा सा और वेट करना होगा। कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Infinix Smart 8 HD, ये पूरी तरह से FRP lock है। और ये देखिए, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी दोस्तों जब आपकी डिवाइस FRP lock होगी। अब डिवाइस का FRP bypass करने के लिए यहाँ आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा। तो दोस्तों ये पिन हमको नहीं पता है, ध्यान दीजिए पिन की जगह पे पैटर्न या पासवर्ड भी हो सकता है। सेकंड ऑप्शन ऊपर की तरफ देखिए लिखा है use my Google account instead, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और अब देखिएगा, अब यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। तो अब तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी FRP lock है, क्योंकि डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपको यहाँ पे इस डिवाइस का ईमेल आईडी यानी कि जीमेल आईडी वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। ओके, तो अब देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ से बैक जाना होगा कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे हम आ चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस को हमने वाईफाई से कनेक्ट किया था। सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। शेयर का जो ऑप्शन है ना, आप शेयर पे क्लिक करें। शेयर के बाद आपको नियर बाई पे क्लिक करना है। नियर बाई पे क्लिक करने के बाद आप टर्न ऑन पे क्लिक करें। टर्न ऑन पे क्लिक करने के बाद नीड हेल्प शेयरिंग दिखेगा, आप इस पे क्लिक करें। ओके, कुछ सेकंड वेट करेंगे, ऊपर की तरफ कोने में थ्री डॉट दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद आपको शेयर आर्टिकल पे क्लिक करना है। शेयर आर्टिकल पे क्लिक करने के बाद आपको ये सारे ऑप्शंस दिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, गूगल गो, ये जो लिखा है ना गूगल गो गूगल, आपको इस पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे यूज विदाउट google account, आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर दें। उसके बाद ये ब्लू कलर का एरो है, इस एरो पे क्लिक करें। लैंग्वेज आपको इंग्लिश करना है। ओके, उसके बाद आप डन पे क्लिक करेंगे।
ठीक है, यहाँ पे आपको दिखेगा गूगल माइक, ये दिखा माइक दिखा ना। आपको करना क्या है, यहाँ इस माइक पे क्लिक करना है, दो सेकेंड तीन सेकेंड वेट करना है, उसके बाद बोलना है ओपन सेटिंग। ध्यान से देखिएगा, मैंने इस माइक पे क्लिक किया, ओपन सेटिंग, ठीक है, देखिए ओपन सेटिंग बोलने से आप देख सकते हैं, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग यहाँ पे ओपन हो गई। ठीक है, सबसे पहले इस डिवाइस का मॉडल और सॉफ्टवेयर वर्जन मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ। My phone पे क्लिक करूंगा, यहाँ देखिए Infinix smart 8 HD model number आप देख सकते हैं, और ये देखिए इसका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट Android 13 से अप टू डेट है। ओके, अब हम बैक चलते हैं। ठीक है, बैक आने के बाद बिल्कुल नीचे आप आइए, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा स्पेशल फंक्शन, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना है एसेसिबिलिटी पे, एसेसिबिलिटी के बाद एसेसिबिलिटी मेन्यू पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ये ऑफ है, आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद अलाउ करिए, अलाउ के बाद गॉट it करिए। ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ऑन हो गया। जब ये ऑन होगा तो इसका सिंबल आपको ग्रीन कलर का देखने को मिलेगा। जब इस सिंबल पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ओके, अब आप दोस्तों यहाँ से बैक चले आए डिवाइस की मेन सेटिंग में। ठीक है, तो यहाँ से मैं बैक आ गया डिवाइस की मेन सेटिंग में। अब ऊपर आइए, ऊपर आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा ऐप मैनेजमेंट का, आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद ऐप लिस्ट पे क्लिक करें तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में जो भी एप्लीकेशन की लिस्ट है, सारे एप्लीकेशन की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए एंड्रॉयड सेटअप दिख रहा है, आप इस पे क्लिक करें। आपको इस एप्लीकेशन को फोर्स स्टॉप करना है। ये रहा फोर्स स्टॉप, फोर्स स्टॉप करें, उसके बाद ओके कर दें। ओके, अब यहां से आप बैक जाएं। बैक जाने के बाद नीचे आएं, एक एप्लीकेशन है दोस्तों जिसे आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना है, वो है गूगल प्ले सर्विसेज। आप इस पर क्लिक करें। आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना है तो आप डिसेबल पे क्लिक करिए, डिसेबल ऐप करिए, फोर्स स्टॉप करिए और उसके बाद ओके करिए। ठीक है, अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों यहां से आपको बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। ध्यान से सुनिए, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। यहाँ पे हम आ गए। अब देखिए यहाँ पे डिवाइस को आपने वाईफाई से कनेक्ट किया है, इसे डिस्कनेक्ट करना है। डिस्कनेक्ट करने के लिए आप यहाँ पे अपनी फिंगर टैप करके रखें, उसके बाद दिखेगा फॉरगेट, फॉरगेट पे क्लिक करें, वाईफाई डिस्कनेक्ट हो गया। अब उसके बाद बिल्कुल बैक चले आए, आपको बिल्कुल बैक आ जाना है होम स्क्रीन पे। ठीक है, अब देखिए आपको करना क्या है। अब आपको सेटअप करना है और डिवाइस को फिर से वाईफाई से कनेक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ से हम सेटअप करेंगे। ठीक है, क्योंकि हमने डिवाइस का वाईफाई डिस्कनेक्ट किया था तो हमें फिर से कनेक्ट करना है। तो ठीक है, हम यहाँ पे फिर से डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट कर देंगे क्योंकि हमने डिस्कनेक्ट किया था। ठीक है, डिवाइस कनेक्ट हो गई, कुछ सेकंड वेट करेंगे, ये ऑटोमेटिक आगे जाएगा। उसके बाद अब यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। ठीक है, अब देखिए getting your phone ready, just a few moment, कुछ सेकंड वेट करिए। यहाँ पे अभी डोंट कॉपी का ऑप्शन आएगा। ध्यान दीजिए, आपके पास Infinix की कोई भी डिवाइस हो ना, अगर उसका सॉफ्टवेयर Android 13 से अप टू डेट है तो इसी तरीका से FRP bypass करेंगे, बिल्कुल सेम टू सेम।
यहाँ देखिए डोंट कॉपी का ऑप्शन आ गया, आप डोंट कॉपी पे क्लिक करें। ओके, और अब दोस्तों ध्यान दीजिएगा यहाँ ऊपर की तरफ ये देखिए चेकिंग फॉर अपडेट और ये देखिए कंटिन्यू राउंड कर रहा है। ठीक है, काफी टाइम आप वेट करेंगे, अब आपकी डिवाइस यहाँ पे बिल्कुल स्टक हो जाएगी, आगे कुछ भी प्रोसेस नहीं होगा। चेकिंग फॉर अपडेट और यहाँ पे ये कंटिन्यू राउंड करेगा। ओके, तो अब देखिए आपको करना क्या है। अब वर्क शुरू होता है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट का, जिसे आपने ऑन किया था। तो यहाँ पे बहुत ध्यान से देखिएगा आपको करना क्या है। ये देखिए एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करेंगे, असिस्टेंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन दिख रहा है ना, आपको करना क्या है, किसी ऑप्शन को क्लिक करना है, उसके बाद ऑलवेज कर देना है। ठीक है, ऐसा करेंगे तो ये देखिए ये इंटरफेस आपको आएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखिए अकाउंट का ऑप्शन है, आप अकाउंट पे क्लिक करें तो ये देखिए ये ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। ठीक है, एक चीज और ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपको कई बार ट्राई करना पड़ सकता है। जैसे आपने एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक किया, असिस्टेंट पे क्लिक किया, यहाँ पे जो दो ऑप्शन दिख रहे थे, क्लिक करना है, ऑलवेज करना है। ठीक है, उसके बाद ये ऑप्शन आपको दिखेगा तो अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आएगा। ठीक है, ये ऑप्शन इतनी आसानी से नहीं आता है, कभी-कभी आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तो बिल्कुल करिए, आपको ये इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों आप बिल्कुल नीचे आ जाएं, बिल्कुल नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा प्राइवेसी पॉलिसी। आप प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करें तो प्राइवेसी पॉलिसी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पे कहीं भी आप अपनी फिंगर प्रेस करके रखें, कुछ इस तरह से आपको अपनी फिंगर ऐसे टैप करके रखना है। ओके, ऐसा करेंगे तो कॉपी, शेयर, सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन दिखेगा। आप सिंपल शेयर पे क्लिक करें, शेयर पे क्लिक करते ही आप देखेंगे शेयर के ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। आपको करना क्या, ये जो जीमेल का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपल आपको जीमेल पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही आप जीमेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए, अ, स्किप का ऑप्शन आएगा, आप सिंपल स्किप पे क्लिक करें। स्किप पे क्लिक करने के बाद अब देखिए इनेबल गूगल प्ले सर्विसेज का ऑप्शन आ गया। ठीक है, आपको करना क्या है, जो गूगल प्ले सर्विसेज आपने डिसेबल किया था उसे इनेबल करना है, तो आप सिंपल इनेबल पे क्लिक करें। ठीक है, अब देखिए गूगल प्ले सर्विसेज ओपन हो गया। आपने इसे डिसेबल और फोर्स स्टॉप किया था, अब आपको इसे इनेबल करना है। ये रहा इनेबल, आप सिंपल इनेबल पे क्लिक कर दें। अब आपका गूगल प्ले सर्विसेज इनेबल हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, आप यहां से एक पॉइंट बैक जाएंगे। ओके, ये इनेबल हो चुका है। अब देखिए मैं फिर से इनेबल पे क्लिक करता हूं तो ये देखिए यहाँ पे डिसेबल का ऑप्शन आ रहा है, ये इनेबल हो चुका है। ठीक है, तो हम यहाँ से बैक आएंगे। ओके, फिर से बैक आएंगे, बैक आएंगे, बैक आना है आपको, अभी भी बैक जाना है, बैक आइए। अभी देखिए चेकिंग फॉर अपडेट का ऑप्शन आ गया और ये देखिए चेकिंग फॉर अपडेट के बाद डायरेक्टली यहाँ पे देखिए गूगल सर्विसेज का ऑप्शन आ गया। तो मैं आपको बता दूं गूगल सर्विसेज का ऑप्शन आ गया, इसका मतलब डिवाइस का FRP कंप्लीटली Bypass हो गया। अब यहाँ से सेटअप मैं आपको करके दिखा देता हूँ। अगर आपने video स्किप नहीं किया है तो 100% आप इस मेथड को फॉलो करके Infinix के उन सभी मोबाइल का FRP Bypass कर सकते हैं जिनका software Android 13 से अप टू डेट होगा। यहाँ से सर्च इंजन है तो आप गूगल सेलेक्ट करें, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। एक चीज़ और दोस्तों, अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवानी हो तो आप मुझसे कांटेक्ट करिए, मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ से हम स्किप पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, स्किप पे क्लिक करेंगे, स्किप करेंगे, गेटिंग your phone ready. और ये देखिए बेस्ड ऑन Android 13, सिंपल इस ग्रीन कलर के एरो पे क्लिक करेंगे और बस हमारी device Infinix Smart 8 HD इसका FRP lock यानी कि Google account lock, Gmail ID lock पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया और ये देखिए डिवाइस हमारी कंप्लीटली अनलॉक हो गई। ठीक है, एक चीज़ और ध्यान दीजिए, आपको लास्ट में करना क्या है, डिवाइस की सेटिंग में आना है, ऐप मैनेजमेंट में आना है, ऐप लिस्ट में आना है, ऊपर की तरफ थ्री डॉट है इस पर क्लिक करें, रीसेट ऐप परफॉर्मेंस इस पर क्लिक करें और यहाँ से रीसेट ऐप कर दें। पहला काम। दूसरा काम, यहाँ से बैक आए, आपको बैक आने के बाद जाना है स्पेशल फंक्शन में, ठीक है, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद एसेसिबिलिटी में, उसके बाद एसेसिबिलिटी मेन्यू में इसे आपने ऑन किया था, यहाँ से इसे ऑफ कर दें, बस आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। और दोस्तों अगर आपको ये डिवाइस परचेज करनी हो Infinix Smart 8 HD तो इसके सारे कलर, सारे वेरिएंट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.